मुजफ्फरनगर में फिर दो मुस्लिम परिवारों के आठ सदस्यों की हिंदू धर्म में वापसी कराई गई है। बघरा स्थित स्वामी यशवीर महाराज के आश्रम में महंत यशवीर महाराज और स्वामी मृगेंद्र महाराज ने हवन पूजन और विधि विधान के साथ इन दो मुस्लिम परिवारों के आठ सदस्यों को गंगा जल से आचमन कराते हुए शुद्धिकरण और मंत्र उच्चारण के साथ हिंदू धर्म ग्रहण कराया है। मेरठ के रहने वाले दो मुस्लिम परिवारों से स्वामी यशवीर महाराज का संपर्क हुआ था, जिसके बाद आश्रम में बुलाकर विधि विधान से हिंदू धर्म में वापसी कराई गई है। इन आठ लोगों के धर्म परिवर्तन के बाद साइस्ता राधा, रशीदा गीता, बरखा वर्षा, अकबर क्रश, इकरा शीतल, गुल्लू ऋतिक, एहसान सचिन और हारून अब अरुण बन गया है।
नाम क्या तुम्हारा?
पहले एहसान था अब सचिन है।
अच्छा, आपको स्वामी जी ने हिंदू धर्म में वापिस कराया है तो कैसा लग रहा है आपको?
जी बढ़िया लग रहा है।
अच्छा, क्या कारण था आप पहले मुसलमान किस वजह से पड़े थे?
बस जी हमारे माँ बाप मर गए थे पहले से तो इनके चक्कर में काफ़ी दिन हो गए थे फिर हमने सोचा अपना धर्म में जाना चाहिए वहाँ सही है तो अपना धर्म में आ गए। वहाँ अच्छा लगा ये अपना धर्म हमारा धर्म पहले से यही है तो यहीं आ गए।
अच्छा, आज हवन विधि विधान के साथ हवन पूजन से वापसी हिंदू धर्म में।
हाँ। हाँ जी।
नाम क्या आपका?
मेरा नाम पहले बरखा था, अब वर्षा हो गया।
अच्छा।
हाँ, और हमें हमारे जब हम हमारे माँ बाप मुस्लिम थे, वो हम तो है, है तो थे हिंदू पहले से ही।
हम्म,
फिर हमारे जो डरा धमका उसके वजह में से जो मुस्लिम बन गए, तो जब हमें पता चला कि हम मुस्लिम हैं तो फिर हमें बहुत खुशी हुई। हम अपने हम कहा कि हम तो हिंदू बनेंगे, अपना हम वो हम अपने धर्म में जाएंगे। तो जब जाकर हम यहाँ आए और हम अपने धर्म में आ गए, हमें बहुत खुशी हुई जो हम अपने धर्म, हम जैसे पहले अपने हिंदू थे, हम वही हिंदू बन गए।
अच्छा। अच्छा,
हमें बहुत खुशी है। और
ये वापसी हिंदू धर्म में वापस लाने के लिए किसका सहयोग रहा, किसने आपको ये प्रेरणा दी है?
हाँ। हाँ, किसने?
हाँ।
महाराज जी ने।
हम्म।
हाँ, उसने उसने हमें हिंदू बनाया और हमें बहुत खुशी है कि हमें यहाँ आकर बहुत खुशी मिला जो हम हिंदू बन गए।
नाम क्या आपका?
जी नाम मेरा हारून है जी।
अब क्या हुआ?
अरुण है जी मेरा नाम।
अच्छा, तो आपने मूल धर्म में वापसी की है।
जी। जी मूल उसमें वो क्या नाम, मेरा निकाह पड़ा हो गया था जी पहले।
हाँ, हिंदू धर्म में। अच्छा।
हम मुल्ला मौलवी आए थे, यूँ कहने लगे मगा तुझे मतलब आ, हम गरीब आदमी हैं, हम गरीब आदमी हैं, तुम्हें हम तुम हमारे दीन में आ जाओ, हम तुम्हें
हम्म,
जगह ज़मीन मतलब तुम्हें सर छुपाने को देंगे तो इस वजह से हम जी उसमें आ गए।
अच्छा तो अब वापसी हिंदू बन गए।
जी। वो वापसी जी हम अब अपने दीन में हम अपने सच्चे मन से जी हमें कोई लोभ लालच नहीं, हम अपने दीन में आ रहे हैं जी। जी जी।
आप आपका नाम क्या है?
रसीदा गीता गीता नाम रख लिया।
अब क्या हुआ? अच्छा आपको स्वामी जी ने वापिस हिंदू धर्म ग्रहण कराया है तो कैसा लग रहा है आपको?
जी अच्छा लग रहा है कि पहले मेरा माँ बाप ने हम छोटे छोटे थे और हमें मेरा माँ बाप ने मुस्लिम बन गए थे।
हम्म हम्म।
आज हम बड़े हुए और मेरे माँ बाप भी हिंदू धर्म में आ गए तो हम भी हम भी हिंदू धर्म बन गए।
तो कैसा लग रहा है आपको?
हाँ अब अच्छा लग रहा है बढ़िया।
बढ़िया लग रहा है।
नहीं, धर्म परिवर्तन नहीं, घर वापसी की है। हाँ, ये मेरठ से हैं और दो परिवार के आठ सदस्य हैं। और सन सैंतालीस से लेकर के भाजपा की सरकार आने से पूर्व जो जो भी सरकार आई, उन सरकारों में हिंदुओं का मतांतरण किया गया, धर्म परिवर्तन किया गया और बड़े ही शातिर ढंग से किया गया। जो हमारा हिंदू समाज गरीब है, उन गरीबों में मुसलमानों के मुल्ला और मौलवी पहुंचते थे और उनको धन का लालच देते थे और कहते थे कि तुम मुसलमान बन जाओ। जब वो बनने के लिए तैयार नहीं होते थे तो फिर उनको डराते थे, धमकाते थे और कहते थे हम तुम्हारा कत्ल कर देंगे, तुम्हें मार देंगे या तुम्हें झूठे मुकदमों में फंसा देंगे। तो ऐसा जब डर उनको दिखाया जाता था तो बेचारे डर जाते थे और हिंदू धर्म छोड़ करके मुसलमान बन जाते थे। लेकिन भाजपा की जब सरकार आई केंद्र में और कुछ प्रदेशों में, तो जो मुसलमान बन गए थे हिंदू, उनका स्वाभिमान जागा और उन्हें फिर अपने घर की याद आई, स्मरण आया। तो आज भारत के कोने-कोने में जो हिंदू धर्म छोड़ करके चले गए थे वो वापस हिंदू धर्म में स्वेच्छा से आ रहे हैं।
अच्छा आज जो ये परिवार है इनका स्टेटस क्या है? कि और नाम इनके क्या क्या थे अब क्या रखा गया है?
अच्छा, इनके नाम भी आपको बताते हैं। देखिए, जिसका नाम साइस्ता था उसका नाम राधा, और बरखा अब वो वर्षा हो गई, रसीदा उसका गीता, अकबर उसका नाम कृत, और इकरा का नाम शीतल, गुल्लू का नाम ऋतिक, एहसान का नाम सचिन, हारून का हिंदू नाम अरुण हो गया।
अच्छा किन परिस्थितियों में ये परिवार?
बस मैंने जैसे बताया कि इनको डराया धमकाया गया था, बेचारे गरीब लोग थे, डर गए और डर करके हिंदू से मुसलमान बन गए। लेकिन अब इनके अंदर एक स्वाभिमान जाग रहा है, इन्हें पता है कि अब हमें कोई खतरा नहीं होगा मुसलमानों के द्वारा, तो निडर होकर के इन्होंने अपना वही अपना पुराना हिंदू धर्म था उसमें घर वापसी कर ली।
अच्छा अब तक कितने लोगों को आप घर वापसी करा चुके हैं?
अब तक ये मानिए कि सैकड़ों लोगों को हमने घर वापसी करा दी और अभी और हमारी दृष्टि में है, वार्तालाप चल रही है, समय समय पर आपके बीच में सारा आता रहेगा। और अब तो बल्कि मुसलमानों ने दूसरा षड्यंत्र कर दिया। पहले तो ये क्या करते थे कि हिंदुओं को मुसलमान बनाया और रातों रात उनके मुल्ला मौलवी इनके आधार कार्ड आदि सारे कागज बदल देते थे। लेकिन अब उन्होंने भाजपा की सरकार आने पर अपना रास्ता बदल दिया कि उस रास्ते को छोड़ करके यदि वो उसी रास्ते पर चलेंगे, कानून के शिकंजे में न आ जाए, तो इसलिए अब ये हिंदुओं को मुसलमान तो बनाते हैं लेकिन उनके आधार कार्ड वगैरह नहीं बनाते और मुसलमान बना करके उन्हें तबलीग में भेजते हैं, मदरसों में भेजते हैं। पूरा प्रशिक्षण उनको दिया जा रहा है और नाम भी बदला जा रहा है, लेकिन आधार कार्ड उनका नहीं बदला जाता। कभी तुम जेल के सीखचों में चले जाए, कुछ समय के लिए वो रुके हुए हैं, तो उन्होंने अपना रास्ता बदल दिया। लेकिन चल रहा है अभी। और झारखंड और छत्तीसगढ़ में मुसलमानों के नौजवान पहुंच रहे हैं। वहां की जो हमारी आदि बस्ती है, ए, उनके गरीब लोग हैं, उनकी लड़कियों को बहका करके उनसे विवाह कर रहे हैं। मैं भारत सरकार से आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से निवेदन करता हूं कि इस पर दृष्टि रखें और जो इस तरह के पाए कानून के शिकंजे में उनको जकड़ें।